देश के जातर किसान मौसम के अधार पर खेती करना पसंद करते हैं। उनका मानना है कि मौसम के अधार पर की गई खेती से किसानों को ज़्यादा मुनाफ़ा होता है। क्योंकि बाजार में इनकी मांग सबसे अधुक है। नमस्कार वेश्वी निवान खड़े और स्वागत आपका क्रिशी जाकर में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मई महिना शुरूप मेंवाला है। जिसे हम वेशाक जैश्च भी कहते हैं। इसके अलावा इस महिने में ग्रिश्म रितु का भी आग्मन होता है। आपको बताने हैं कि मई महिने में देश के किसान खरीफ की फसल बोने का उचित समय मानते हैं। अगर किसान सही समय पर अच्छी पैदवार प्राप्त करना चाते हैं तो उन्हें फसल भी उसी समय के मताबिक अपनी खेत में लगानी होगी। और इसलिए किसानों को आनी वाले मौसम को ध्यान में रखकर भी उस फसल की बोवाई करना शुरू कर देना चाहिए। जिसके चलते बाजार में उन्हें उस फसल की अच्छी के मत प्राप्त हो सके। किसान बई महिने में रभी के फसलों की गहराई से सफाई करते हैं ताकि वै अगली फसल को लगा सके। और इसके बाद ही खेत में मक्का, जुआर और लूबिया की बुवाई करना शुरू करते हैं। और इस महिने में किसान अपने खेत की अच्छी से जुटाई और मोड़ों को बाढ़ने का कारे भी करते हैं। साथी किसान गन्य की फसल में लगभग 90-90 दिन के अंदर सिचाई करते हैं। और इसके बाद किसान अपने खेत में मक्का, जुआर और सुनकर नेपियर घास की फसलों के सिचाईं 10-12 दिन के बीच में करते रहते हैं। और इसके अलावा मई महिने में किसान आम के पेड़ों की देख भाल भी करते हैं। क्योंकि इस महिने में गर्मी जादा होती है और इसके अलावा इस महिने में अर्वी, अग्रत और हल्वी की बुवाई भी के जाती है। तो दर्शकों ये तो थी मैं महिने में फस्तों से जुड़ कुछ खास जानकारी है। इसके अलावा कि अगर आप कोई जानकारी प्राफ करना चाते हैं, तो नीचे दिए गए कॉमेंट सक्षन में कॉमेंट कर जरू बताएं। फिलहाल के लिए हमें देजी अजाज़त और ऐसे ही अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहेंगे क्रशिजाबन के साथ। कि अधू करी बताएं।